गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट्स, ओपन इयर बूप, पेंश नमबर 96, आज हम स्टार्ट करेंगे, नमबर फॉर्मेशन, आपको इस तरह के बॉक्से स्पूरे बनाना है, यहाँ पे दिये हैं जो टू डिजिट में हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है, मेक दूरूपस आफ आपको यहाँ पे 22 दिया गया है, यहाँ पे देखें, 00 को एपियार बनाएं, यहाँ पे 66 का बनाएं, 22 का, 1111, 88, यह ग्रूप बने हुए, इनको आपको अंडरलाइन करना है, नेक्स्ट है हमारा नमबर नमबर स्ने, 22, 23, यहाँ स्पैलिंग लिखेंगे, टी, डबलू, ए T-N-T-Y, 23, T-H-R-E-E-3, 24, T-W-E-N-T-Y, 20, F-O-U-R-4, 25, T-W-E-N-T-Y, 20, F-I-V-E-5, यहाँ उट ओनीशिक लिगा लिएं, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 यह आपको लिखना है तो हम यहां लिखेंगे 26 26 यह हमारा है 27 S, E, V, E, N 27 28, T, W, E, N, T, Y 20, E, I, G, S, T 28 इस तरह से आपको यह कम्प्लीट करना है यह बाकी का आपका होमबग है आपको बुक में ही फिल करना है ओके 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 45 46 47 तो यह हमें आपको 30 ही स्पैलिंग बता देती हूं T, H, I, R, T, Y 30 34 T, H, I, R, T, Y, 30 F, O, U, R, 34 40 F, O, R, T, Y, 40 44 4, F, O, R, T, Y, 40 40 F, O, U, R, 44 Okay Next है हमारा Write the counting 21 on word आपको यहाँ आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है Numbers Counting भी गई है आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है 100 तक 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 50 इस तरह से आपको यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट करना है यह आपका homework यह बुक में ही फिल करना है Okay Next है हमारा Complete the following seconds आपको इसको भी complete करना है हमें start करना है 37 तक और last के digit तक खतम करना फिर 79 से start करके last के digit तक complete करना जितने box से पुतनी counting लिखना है तो यहाँ है 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 अब यहाँ है 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89 इस तरह से आपको यह two words करना है तो यह आपका homework है जो आपको बुक में फिल करना है नेक्ट पेंश है हमारा पेंश नमबर 98 पेंश नमबर 98 में हैं Comprehension of two digit number Father is tall than his son Father लंबे हैं अपने बेटी से Daughter is shorter than her mother Daughter short है mother से छोटी है ना ठीक है तो इसका यह मतलब है जो नमबर बड़ा है या जो Father, Mother बड़े हैं उसकी साइट दकका मूँ ओपन किया गया है अपन में ठीक है तो यहाँ पे देखिए The number with greater digit eight tens place is greater than the number with small digit eight tens सबसे पहले हम compare करते Ones के digit से यहाँ two है और यहाँ three है ठीक है अब यहाँ पे देखिए यहाँ eight है और यहाँ four है तो हमारे ड़कका मूँ कहाँ open होगा eight की साइट Okay, let us compare forty two and eighty three The digit of tens in four two, forty two Tens का digit यहाँ पे क्या है four The digit of tens eight Which between four and eight is greater? Yes, it is eight Four and eight में greatest number क्या है? Eight, so the number eighty three is greater than forty two We write eighty three greater forty two Okay Tick the greatest number in the following pair अब आपको यहाँ पे टिक करना है जो greatest number है आपको टिक करना है यहाँ पे देखिए 10 के digit को compare करिए यहाँ two है और यहाँ seven है तो greatest number क्या हुआ हमारा seven Seven हुआ तो हम कहाँ हो हुआ डखका मूँ ओपन करेंगे seven की साइट यहाँ आपको टिक लगाना है ओके Next देखिए 10 के digit को compare करते हैं The digit of tens in four thirty seven Three The digit of tens in four thirty nine four तो हम compare करेंगे three of four में greatest number क्या है Four का हम four की साइट टिक लगा हैंगे अब यह आपका homebook ही यह two digit आपको homebook ही आपको करना है Next is the number with smaller digit of tens is smaller of the two digit numbers Let us compare 50 and 68 The tens digit of 50 is 5 The tens digit of six 68 is six Tens की बात करें अगर 50 में से तो tens की digit हमाई पास five है और 68 की tens digit six है We now six comes after five और five comes before six So we say five is less than six Five is less than six Five छोटा है six से Thus we find 50 is less than 68 And we write 50 less than 68 Cross the smaller number in the following pair पेले हमने यहां पे जो greatest number था उसको टिक किया है अब यहां बोलना है Next is five or four में smaller number four है तो हम 42 को क्रॉस कर देंगे Next है टेंस की digit को compare किया यहां five और यहां six है मगा हमें पी यह cross the smaller number तो हम 58 को cross कर देंगे बागी के one, two, three यह आपका homework है आपको बुक में ही फिल करना है Next है हमारा latest practice Put proper sign, less than, greater than, or equal आपको यहां पे put करना है तो हम compare करेंगे यहां पे two, यहां four, greatest number का है four तो हम 40 sign to come open करेंगे 28 less than 40 ठीक है अब हम 33 और 26 को compare करेंगे उसके 10 के digit को यहां three और यहां two है तो डगका मूँ कहां open अगर greatest number का है three 33 greater 26 number 5, 8, 59, 97, 19 तो 19, 7 Sorry, one digit गलत हो गया है यह आपनने इसको सही करते हैं अपन 59 less than 18 16, 17 तो डगका मूँ कहां open होगा 17 के side Next है हमारा 73, 76 तो हमारा डगका मूँ कहां open होगा 76 तो हमारा डगका मूँ 86 के side open होगा 52, 52 equal है तो हमारा इहां पर equal का sign आएगा 64, 74 तो डगका मूँ होगा हमारा 7 की side यहां पर 6 यहां 7 है 45, 59 हम compare करेंगे 10th digit में यहां 4 यहां 5 यह तो हमारा डगका मूँ 59 की side open होगा यह हमारा homebook है यह हमें book में ही fill करना है ओके next page हमारा page number 100 page number 100 24 इसमें हमें fill करना है 24 से बड़ा digit जो है वह हमें यहां पर fill करना है तो हम यहां पर simple सा 25 कर लेते हैं ठीके तो हम यहां पर once के digit में देखे 10 का digit सेम हो गया ठीके मगर अगर हम once को compare करते हैं यह 5 यह 4 है तो हमारा डगका मूँ कहा open होगा 5 की side तो हम यहां पर डगका मूँ open कर दिया है ओके 35 तो हम यहां पर 36 लिख लेंगे 17 इक्वल 17 8 क्योंकि हमें 8 से छोटा digit चाहिए यहां पर less than का sign लगा हुआ है ध्यान से देखिए हमें इससे छोटा वाला digit चाहिए 49 ग्रेटेस्ट 49 से बड़ा digit 15 18 ग्रेटेस्ट दे 17 नेक्स्ट है हमारा 16 17 कंपियर करना है में नेक्स्ट है 9 10 48 48 48 48 होंगे तभी हमारे यहां पर equal का sign आएगा ठीक है यहां 12 36 37 31 30 9 10 यह आपका homework है यह आपको बुक में equal करना है ओके नेक्स्ट है हमारा फिल दा बॉक्स बेट ग्रेटेस्ट देन लेज देन और इक्वल फिर कंपियर करें यहां 9 है यहां 6 है 10 की डिजित को कंपियर किया तो ग्रेटेस्ट नंबर हमारा 9 है ग्रेटेस्ट डिजित 9 है तो हमारा डखका मूर 9 की साइट ओपन हुगा 88 88 equal का sign 67 76 6 7 ओके यह हमारा होंबखे यह आपको बुक में ही फिल करना है next है हमारा greatest एंड smallest तिया है हमें tick the greatest एंड cross the smallest in each of the poles ही जो greatest number है वहाँ पे आपको टिक लगाना है और जो smallest number है वहाँ पे आपको cross लगाना है उसी के ग्रुप में तो यहां पर देखे 64, 26, 17 तो greatest की बात करेंगे तो 64 हमाय greatest number है तो यहां टिक लगाएंगे और 26, 17 में smallest number का है 70 तो हम यहां पर cross लगाएंगे अब बात करें यहां पर 61, 16 और 26 तो greatest number क्या है हमारा 61 तो यहां पर सही का निश्यान आएगा टिक लगेगा और smallest number क्या है 16 तो यहां cross लगेगा ओके नेक्ट इसी तरह से यहां पर 67, 76, 77 है तो 77 greatest है और smallest है 67 92, 95, 99 greatest number है 99 और smallest number है 92 ओके इस तरह से यह आपको complete करना है यह आपका homebook के book में ही फिल करना है नेक्स्ट है टिक दा greatest number and cross the smallest number same to same वोई प्रोसेस यहां करना है जो greatest number है उस पर आपको टिक लगाना है जो smallest number है उसको आपको cross करना है ओके greatest number पर टिक करना है और smallest जो नमबर है महां पर आपको cross लगाना है greatest number पर टिक करना है और smallest number पर cross लगाना है ओके आज के लिए से फितना ही अब्सक्त yen आपको झालेक यह सबस्टबदाब्स अब्सक्त प्रोसी करना है और प्सक्त अब्सक्त अब्सक्त